हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। आज मैं reasoning के सबसे महत्वपूर्ण प्रश्नों को सिलेक्ट किया हूँ इस वीडियो में। तो आइए चलते हैं आज के इस पहले प्रश्न पर। पहला प्रश्न है हमारा, दिए गए विकल्पों में से लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। लुप्त संख्या हमको ज्ञात करना है। दिया है नौ, सत्रह, तैंतीस और यहाँ पे लुप्त संख्या हमको ज्ञात करना है। तो इसको ज्ञात करने के लिए सबसे पहले हम लोग जो है देखते हैं कि किस तरह से इसको ज्ञात किया जाएगा। सबसे पहले नौ का जो है देखते हैं कि इससे क्या रिलेशन है। तो नौ का जो है दो में मल्टीप्लाई करेंगे पहले, तो ये हमारा हो जाएगा नौ गुणे दो बराबर हो जाएगा अट्ठारह और माइनस एक कर देंगे तो आ जाएगा ये सत्रह आ जाएगा। तो ऐसे अगला चेक करते हैं कि सत्रह सत्रह में जो है दो से मल्टीप्लाई करके माइनस एक कर देंगे, सत्रह दूना चौंतीस माइनस एक बराबर आ जाएगा तैंतीस। ये भी हमारा देखिए सही है। अगला चेक करते हैं कि तैंतीस का मल्टीप्लाई करेंगे दो में तो तैंतीस दूना हो जाएगा, तैंतीस का दो में मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा छाछठ और एक घटा देंगे माइनस कर देंगे तो आ जाएगा पैंसठ। तो हमारा देखिए राइट आंसर आ जाएगा, हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सिक्सटी फाइव आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अगला क्वेश्चन दिया है कि दो सात नौ एक सौ छब्बीस सात तीन आठ एक सौ अड़सठ नौ चार क्वेश्चन मार्क दिया है मिसिंग नंबर, इसके बाद दो सौ सोलह। तो हमको यही ज्ञात करना है लुप्त संख्या। तो सबसे पहले हम लोग जो है इस तरह से चेक करेंगे, फिर इस तरह से दोनों टाइप से चेक करेंगे। जिस तरह से हमारा आंसर देखेंगे सब सही आएगा पैटर्न में, वही हमारा आंसर हो जाएगा। सबसे पहले हम जो है इस तरह से चेक करेंगे। तो दो का जो है गुणा करेंगे सात में, तो दो गुणे सात गुणे नौ, तो सात दूना चौदह और नौ हो जाएगा एक सौ छब्बीस, तो हमारा एक सौ छब्बीस दिया है। अगला चेक करेंगे सात त्रिक इक्कीस, इक्कीस अट्ठे हो जाएगा एक सौ अड़सठ, ये भी हमारा सही है। अगला है नौ चौक छत्तीस, छत्तीस में किसका मल्टीप्लाई करेगी दो सौ सोलह हो जाए, तो इसमें मल्टीप्लाई करेंगे छः से, छत्तीस छक्का हो जाएगा दो सौ सोलह। तो हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, छः आ जाएगा।
तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा एक सौ उनहत्तर चौंसठ इक्यासी तीस छः सौ पच्चीस, फिर यहाँ पे लुप्त संख्या हमको ज्ञात करना है उनचास पचास बारह सौ छियानवे पाँच सौ छिहत्तर सौ सत्तर। तो इसमें सबसे पहले हम लोग जो है इस तरह के इस तरह से चलेंगे, चेक करेंगे इस रूल से कि हमारा आंसर जो है मैच कर रहा है कि नहीं। तो सबसे पहले हम जो है इसका जो है स्क्वायर रूट निकाल लेंगे तो आ जाएगा तेरह, और चौंसठ का स्क्वायर रूट निकालेंगे तो आ जाएगा आठ, और इक्यासी का स्क्वायर रूट निकालेंगे तो आ जाएगा नौ, और सबको ऐड कर देंगे तो तेरह आठ इक्कीस और नौ तीस, जो कि सही है हमारा। ऐसे अगले पे चलते हैं, छः सौ पच्चीस का स्क्वायर रूट हो जाएगा पच्चीस, और यहाँ पे हमको ज्ञात करना है, और ये दिया है उनचास, तो उनचास दिया है तो उनचास का हो जाएगा स्क्वायर रूट निकालेंगे सात हो जाएगा, तो ये आ जाएगा बत्तीस। अब पचास में से बत्तीस घटाएंगे तो आ जाएगा अट्ठारह। अब यहाँ पे जो है हर संख्या का स्क्वायर है तो अट्ठारह का स्क्वायर कर देंगे तो आ जाएगा तीन सौ चौबीस, जो कि हमारा राइट आप आंसर ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ सत्ताईस अड़तीस, यहाँ पे लुप्त संख्या हमको ज्ञात करना है। तो सबसे पहले हम जो है इस तरह से चेक करेंगे इस रूल से कि हमारा आंसर आ रहा है कि नहीं। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम जो है सात का मल्टीप्लाई करेंगे चार में और फिर माइनस एक करेंगे, तो सात चौक अट्ठाईस और माइनस एक कितना, माइनस एक करेंगे तो आ जाएगा सत्ताईस, जो कि हमारा सही है। अगले पैटर्न पर चलते हैं, आठ पंचे चालीस में से दो माइनस कर देंगे अड़तीस आ जाएगा। ऐसे अगला चेक करते हैं तो छः नौ चौवन माइनस तीन आ जाएगा इक्यावन, जो कि हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इक्यावन हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है तीन चार पच्चीस सात आठ, यहाँ पे लुप्त संख्या आपको ज्ञात करनी है, मिसिंग नंबर फाइंड करना है। तो सबसे पहले हम जो है तीन का यहाँ पे स्क्वायर कर देंगे और प्लस चार का स्क्वायर और दोनों को ऐड कर देंगे तो ये हो जाएगा नौ प्लस सोलह आ जाएगा पच्चीस। ऐसे इसका निकालेंगे नीचे अगले पैटर्न का सात सत्ते हो जाएगा उनचास और आठ अठाई चौंसठ और दोनों को ऐड कर देंगे तो नौ चार हो जाएगा तेरह और छः चार दस एक ग्यारह, एक सौ तेरह, जो कि हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए एक सौ तेरह। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि दो आठ बीस, यहाँ पे मिसिंग number हमको फाइंड करना है। तो सबसे पहले हम चेक करते हैं किस किस रूल से जो है ये आएगा हमारा। सबसे पहले हम जो है क्रॉस चेक कर लेते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करके। तो दो से जो है किसमें मल्टीप्लाई करें कि ट्वेंटी आ जाए, तो इसमें जो है हम टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी आ जाएगा। ऐसे इसका चेक करते हैं, आठ का कितने मल्टीप्लाई करें, आठ का भी हम जो है टेन में मल्टीप्लाई करेंगे दस में, तो ये आ जाएगा अस्सी। अब ऑप्शन चेक करेंगे, पहले में वन दिया, दूसरे में सोलह और सी में इसमें चौवालीस और डी में अस्सी। तो देखिए ऑप्शन में हमारा अस्सी दिया है, तो इसलिए हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अस्सी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, यहाँ पे हमको मिसिंग number फाइंड करना है, फिर दिया है तेईस इक्कीस सत्रह। तो सबसे पहले हम जो है तेईस से इक्कीस को माइनस कर देंगे तो आ जाएगा दो। फिर इक्कीस से जो है सत्रह को माइनस करेंगे तो आ जाएगा चार। अब यहाँ पे दो दो का डिफरेंस आ रहा अंतर, तो ऐसे इसका भी चेक करेंगे। फिर सत्रह माइनस, अब सत्रह में से जो है कितना घटाएंगे कि छः आ जाए, तो यहाँ पे जो है ग्यारह घटाएंगे तो ग्यारह माइनस करेंगे तो छः आ जाएगा, जो कि आप ऑप्शन में दिया भी है, ऑप्शन में दिया है ए ऑप्शन में इलेवन, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए ग्यारह इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है हमारा छः पाँच चार सात छः पाँच पाँच सात छः फिर सैंतीस तेईस, यहाँ पे हमको लुप्त संख्या ज्ञात करना है। सबसे पहले जो है हम इस तरह से चेक करेंगे, इस तरह से सबसे पहले हम चेक करेंगे तो सात और छः, सात छः हो जाएगा इसका छः गुणे सात माइनस पाँच करेंगे तो छः से तो बयालीस माइनस पाँच हो जाएगा सैंतीस। ऐसे अगला चेक करेंगे, छः पंचे तीस माइनस सात आ जा बराबर आ जाएगा तेईस, ये भी सही है हमारा। ऐसे इसका चेक करेंगे, पाँच चौक बीस, बीस माइनस छः आ जाएगा चौदह, चौदह जो कि हमारा ऑप्शन नंबर डी में दिया है, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। बस आज के लिए, आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you.